वेलकम बैग वेटा हमने लास्ट टॉपिक छोड़ा था मैक्सम में में जिसमें त्वेल्थ कोशन तक कर लिये थे अब उसके आगे हम कोशन नुबर 13 से स्टार्ट कर रहे हैं वापस मैक्सम में निमा थाकि इस टॉपिक को फड़ा-फड ख़तम कर सके हमने दो डैप की अप् अब 13 कोशन से जनल आपके वर्ड प्रोम स्टार्ट होगी मिस मैक्सम में की अप्लिकेशन कैसे लगेंगी तो जैसे कोशन नुबर 13 अब देख रहे हैं क्या कह रहे हैं 13 कोशन आपका कि फाइंड फाइंड two numbers whose sum is 24 and whose product is as large as possible तो हम माल लेते हैं कि वो कहा रहा है कि दो number पता हो कि जिनका sum 24 हो तो हम कहा ले लेते हैं let x and y the two numbers let x and y be the two numbers अब हो क्या कह रहा है कि इस x plus y का जो sum है वो 24 दिया हुआ है और हमें इन दोनों का product को maximum करना है इन दोनों के product को maximum करना है इसको हमें maximize करना है राइट यानि या maximum विनिया का concept यहां से start होगा but maximum minimum जब आप करते हैं तो आपने पढ़ा था हमने क्या पढ़ा था function जो हो single variable होना चाहिए हम जनले लिखते थे थे fx फिर fx का derivative निकालते थे f dash x इस तरह से तो तो single variable होना चाहिए यहां तो two variable है तो जिस भी equation को हमें maximize करना वो single variable होने चाहिए तो इसको single variable या नहीं या तो x या y में होने चाहिए तो उसको x और y में convert करने के लिए equation दे रखिए यानि हम इस equation का use करेंगे x plus y को 24 है इसका use करेंगे variable को replace करने के लिए तो हमने यहां से y की value निकाल ली वह आगे 24 minus x आप x की value भी निकाल सकते थे क्योंकि हमें किसी भी एक variable में convert करना है तो जैसे ही मैं यहां पर इसकी value put करूँगा 24 minus x तो P क्या आजाएगा P आपके पास 24 x minus x को अब हमें इस equation को differentiate करके इसकी maximum value निकालनी है तो हम इसका derivative लेते हैं क्या आएगा पहले differentiate करेंगे with respective x तो यह आजाएगा 24 x का derivative 24 because 24 as it is x क्रेटिव 1 और x क्रेटिव आजाएगा 2 x अब इसको हम 0 के को लग देते हैं तो यहां से x की value आगे 12 यह आगे x की value अब हम निकालते हैं second derivative ठीक है तो सेकेंड डेटिव जब निकालेंगे तो हम d square p by dx करेंगे तो हम 24 का derivative लेखेंगे 0 और 2 x का derivative लेखेंगे 2 तो यह आ जाएगा आपके पास minus 2 second derivative यानि पी जो है negative आ गया और second negative निगेटिव होता था क्या होता है case of maximum तो हम क्या देंगे कि वह हो गया case of maximum यानि पी जो है वो maximum कब हुआ जब हमारा x 12 y है हमसे क्या पूछा गया था find the two numbers whose product is maximum large as possible means maximum तो हमने एक नमबर तो निकाल लिया x y की बात करें तो y हम आ रहा था 24 minus x तो वहापे हम x की value पूट कर देंगे 12 तो हमारा पस 12 by 12 नमबर आ गए जिनका product maximum है बिसी के लिए कोशन यह था कि 24 को ऐसे ब्रेक कर ओं कि इनका product maximum है तो ऐसे भी कह सकते थे जैसे 13 और 11 हो गया 14 और 10 हो गया 12 हो गया इस तरह से हम numbers कह सकते हैं बड़ यहां पर प्रोड़ 144 आ रहा है यहां पर प्रोड़ 143 आ रहा है तो maximum कहा रहा है maximum हम कह सकते 143 प्यार रह तो इस तरह से हमने application लिख लिए इधर से हम clear नहीं कर पाते हो सकता था इंटीजर नहीं है तो points में आया गा तो फिर calculate कैसे करेंगे तो यहां पर उसने बोला था दो और हमें माल लेते हैं यह जो इसको मैं expression को माल लेता हूं पी फिर से we have to minimize this x into y cube को maximum करना है ठीक है तो फिर से किसी एक variable की question निकाल सकते हो तो आप चाहो तो यहां पर ऐसा करते हैं इसमें x की वैले निकाल लेते हैं x की वैले निकालने के तो यहां जाएगा 60-y ठीक है यहां पर मैं x की वैले पुट करते हूं इसके बीजिए दो रीजन है एक तो पिछली बार जो हमने किया है उससे थोड़ा different हो जाएगा दूसरा यहां पर x की पावर 1 है तो मुझे open करनाने में असानी रहेगी इसमें multiply क कर सकता हूं इसी question को और मुझे से easily हो जाएगा हाला कि मैं ना भी multiply करो तो प्रोड़ू भी लगा सकता हूं अब हम इसको differential करते हैं y के respect में तो dpy y क्या आएगा 60 as it is y cube का derivative 3y square y4 का derivative 4y cube अब यहां से आप क्या देख रहे हैं कि नब 4 common आ रहा है y square common आ रहा है तो यहां पर अगरा 64 common ले लिए तो बचा 15 into 3 45 minus y अब आप जब इसको 0 के क्यों रखेंगे तो y की value आ जाएगी या तो 0 यह आ जाएगी y की value 45 तो यह आपके आ गए critical point यह टर्निक points एक तरह से कह सकते हैं अब में second narrative निकालना है तो इसको हम दुबारा differential करते हैं तो जब हम इसको दुबारा differential करेंगे d square p by dy square तो क्या आएगा इसका derivative ले ले लेते हैं यह है हमारा 180 y square तो 180 as it is y square का derivative हो जाएगा 2y और 4y cube है तो 4 as it is y cube का derivative हो जाएगा 3y square तो 12 y square हो जाएगा ठीक है तो आम यहां पर क्या देख रहें 15 into 2 30 y बचेगा है ना और हम y भी common ले लिए तो 30 बचेगा यहां पर और यहां पर बचेगा सिरफ y अब जम जीरो पुट करें तो secondative 0 हो रहा है secondative 0 का वालब नीदर maximum और भी नहीं हो तो य तो 0 नहीं हो सकता हमें तो maximum value चाहिए अब बात करते हैं 1545 की तो जैसी हम इसमें y को 45 उट करेंगे इसको लिखते हैं एक वाई इकुल टू 45 है ना तो यहां जाएगा 12 into 45 और 30-45-15 आपको एक्चुल वैल्यों निकाल लिए आपने दिखाना है कि positive into negative हमारा answer negative आ रहा है second negative का मतलब है case of maximum हो गया हमें maximum ही करना था किसो maximum हो गया और हमने बता दिया कि x into y cube is maximum यह maximum कब है at y equal to 45 और y 45 है तो x क्या आ जाएगा x यहां से आ जाएगा 60-45 15 तो 15 और 45 इस तरह के दो नंबर है जिनका sum 61 रहा है और x into y cube maximum आ रहा है इसी के parallel नाइल पर अगला question देखते है कि दो नंबर का sum 35 दे रखा है और हमें x square y5 को maximum करना है 35 है दो नंबर का sum 35 है तो हम माल लेते एक सेन वाइट आ था टू नंबर्स और x plus y हम इदे रखा है 35 और हमें क्या करना है हमें x square y cube को y5 को maximize करना है एक स्कूर वाइफाइब को maximize करना है ना कि sum 35 था और एक स्कूर y5 को maximize करना है तो करता है बिल्कुल same approach बड़ा एक value निकाल लेते हां से variable को replace करने के लिए तो y आजाएगा 35 minus x और अगर आप x को निकालना चाहेंगे तो x आजाएगा 35 minus y किसी को भी replace आप कर सकते है ठीक है किसी को करें बता ही एक्स क्योंकि मैं डिर्टिव ना easily x की टाम में लेना आता है तो y को replace कर देते हैं क्या होता है हम derivative x में जादा easily ले ले लेते हैं तो यह मैंने y को कर देटिव लेंगे तो आएगा 5 35 minus x की पावर 4 और फिर अंदर वाली टम कर देटिव लेना नहीं भूलेंगे 35 minus x कर देटिव होजाएगा 0 minus 1 तो इसके बाद 35 minus x की पावर 5 ऐस इस होगा और x को रगड़े बज़ेगा 2x यहां से कॉमन लेंगे तो 35 35 minus x की पावर 4 कॉमन आ रहा है को कि यहां पावर 4 यहां 5 है तो इसलिए minimum power common आगी और x कॉमन आ रहा है यहां से तो ब्रैकेट में क्या बचेगा ब्रैकेट में बचेगा यहां पर minus 5 5 minus 5 और x और यहां बचेगा 2 into 35 minus x कॉमन चला गए और पावर 4 चलेगी तो हमानको इसको solve करने पर क्या आ गया इसको जब solve करेंगे तो यह आ जाएगा आपके पास minus 2x minus 5x और 70 minus 7x तो जब इसको 0 के क्या के value आ गई तो x की value आ गई 0 from here 35 from here जब इसको 0 रखेंगे तो 35 minus 0 और 70 minus 7x को 0 रखेंगे तो x की value आ जाएगे 10 तो 3 value हमार पास आ गई ठीक है अब यहां पर इसने बोली थे कर आपने नोट किया हूं कि पॉजिटिव नंबर से ना पॉजिटिव नंबर लेना है तो जीरो का अब ना तो पॉजिटिव मानते है न नेगेटिव मानते है तो जीरो तो वैसी exclude हो जाएगा ठीक है तो मार पास बचता है 35 और 10 अब हम सेकिन अर्टिव ल लेंगे तो माइनस 7 इसके बाद X into 70-7 X as it is 35-4 35-3 और फिर 35-3 और फिर 35-4 as it is 70-7 7x की पावर 7x as it is और एक्स कर्ड़ेटिव बन अब इसमें पुट कर तो दो वैल्यू जो आरी है जैसे आप इसके अंदर और एक्स की वैल्यू माल लेते टेन पुट करोगे तो टेन कहां सा यदा 70 माने से वन से तो यह तर जीरो हो जाएगी और यह तर पुट करोगे तो एक्स तैन और ये तो पावर फॉर है पॉजिटीव आएगी ही इंटू माइनस सेवन तो माइनस सेवन्टी और सम्तिंग जो सब कुछ नहीं करना हमने स्मार्टेस दिखानी है कि यह जीरो हो जाएगी जीरो हो जाएगा माइनस सेवंटी इंटू टॉन्टीफाइव की पावर फोर नेगेटिव और एक जोड दिखाता हूं मैं जब थर्टीफाइव पुट करोगे बटा थर्टीफाइव पर यह भी टम कर सकते हैं तो आगे जाने से हमारी कोर्श में जो है रटस नहीं यह तो हम यह यही पर रोक देंगे इस पर पो मैक सिम anam square and y5 is maximum at kab maximum हुआ हमारा जब हमारे पास x 10 है और y हमारे पास 35-x तो y हमारा 25 है तो इस तरह से question को कर सकते हैं ठीक है तो सारे similar question थे एक last और कर लेते हैं दो number है positive फिर से जिनका sum 16 है और उनका cube minimum है तो इस बार हम sum of the cube है ओके 16 के लिए एक परियाट कर लेते लिखते हूं अब क्या करें बटा दो numbers हैं जिनका sum क्या था एक बड़ दुबार देख लेते हैं sum क्या था sum 16 है यानि x और y हमने अगर number बाने तो x plus y 16 है और उनके sum का cube का sum है यानि x cube plus y cube हमें इसको minimize करना है ठीक है इसके cube को minimize करना है तो कैसे करेंगे तो फिर से होई किसी वे एक variable की value निकाल लो आप तो y निकाल लेते है y आ जाएगा 16 minus x तो यहाँ पर put कर देंगे तो यहाँ आ जाएगा x cube और यहाँ आ जाएगा 16 minus x का whole cube अब हमें इसको क्या करना है minimize करना है इसका derivative लेंगे तो ds by dx निकाल लेते है तो x cube का derivative 3 x square यहाँ पर तब 3 derivative लेंगे इसका derivative लेंगे तो 3 आगे जाएगा इसकी power 2 हो जाएगी और 16 minus x का derivative minus 1 आ जाएगा अब हम क्या करें common आ रहा है कुछ common आ रहा है आपके पास 3 और फिर इसको open कर देते हैं तो x square minus अब इसका जब whole square खोलेंगे तो 16 का square 256 plus x square और minus 2ab से minus 32x आ जाएगा तो x square से x square तो कर जाएगा जब bracket open करेंगे तो यह बचेगा आपके पास 3 into 32x minus 256 इसको 0 के को लगते है तो हमार पास आजाएगा x equal to 256 by 32 ठीक है तो 8 पे जा रहा है 8 पे 32 पे जा रहा है 32 8 तो 256 होता है तो हमार पास x 8 आ गया secondative ले लेते हैं तो जो हम secondative लेंगे इस equation का तो 3 as it is 32 x का ड़ेट इस 32 और minus 0 तो यह आपका positive आ गया यानि s अगर positive ले आ गया तो इसका हमार लोग यह बन गया case of minimum case of minimum कब आया जब हमार पास x 8 था और y कितना था y हो जाएगा 16 minus x यानि 16 minus 8 तो 8 and 8 are the two numbers such that the sum of the cube is minimum तो यह basic questions थे maximum minimum के जिसमें हमने idea लेना था अब चलते है प्रॉपर वर्ड प्रॉब्लम पे जो application बेज़ दोंगे जैसे आपको दिख रहा है 17th question very very important question बहुत बार boards में आ चुका है ऐसे तीम question NCRT की में ही दे रखे है 17th, 18th और एक example दिया हुआ है question क्या कह रहा है आपको समझाता हूँ मैं question यहां पे है किना एक 18 by 18 की sheet है square sheet इस तरह से 18 by 18 की square sheet है हमने हर corner से square piece cut करना है यह piece को cut कर देना है यहां से खाली हो जाएगा ठीक है इस तरह से cut कर देना है तो जो piece cut करके आएगा यह एक तरह से plus shape आजाएगा आपके पास और इस shape से इनको ऊपर की तरह फोल्ड करेंगे तो एक box बनेगा ऊपर से खुला होगा तो उस box का volume कितना होगा वह हमें देखना है और volume को maximum करना है ठीक है ना तो एक बर question को समझने से पहले एक पर एक चीज देखते हैं जारा एक बर वीडियो देखे जारा मैंने इसको थोड़ा clear करने की पूशिश की है एक बर देखें फिर इसका discuss करते है कि इस लाइक है 18 cm square sheet इस तरह से हमें 18 cm square sheet इस तरह से हमें 18 cm square sheet आपके एक बर देखें स्कुएर कट करेंगे तो क्या होगा मैंने square piece कट कर दिया इस पर हर साइड से square piece कट कर लिया अब कोशन में बोला है कि यह जो flaps है जो बने है इसको फोल्ड कर दिया इसको अपर की तरह फोल्ड कर देंगे इस अफरी में और बने हैं 10 cm Пер्वाड उंक कीजिया वह जब बाॉकस एंड इसका वॉल्यूम मेंसिम होेठी है इसका वॉल्यूम मेंखम है यह जब गर देता इसका बाउक्साइब हो Böyle है आपक्स एंड एंधा सिब्स्काई करें पाड़ा काम्साइब सब्सक्राइब लागने विज्सक्ताम इनिफ भी निफंप लगो रहें तो ये पुरी लेंथ एंते निक झालेकर में में बोलों कि यह एक साइट कर घर टरहने निफ्सक्ता शेंगे टाइब लेकर दैट विलंस में तुराथ इसके ब्रैथ आजेगी एक तो हमने क्या देखा कि यहां पर जो फ्लैप को कट किया ऐसे बॉक्स को तो उसमें हमार पास एक बॉक्स क्रेट होगी आपने देख लिया तो अगर यह पूरी साइड 18 वाइटीं की थी हमार पास यहां पर ठीक है 18 वाइटीं का साइड था तो हमने माल लेते हैं कि यहां से x पीस कट किया उसने बॉला कितना भी स्कुर का कट करें तो माल लेते हैं x पीस हर साइड से कट किया तो जब हम x पीस कट कर देंगे x इधर से और x इधर से तो उस बॉक्स की लेंथ कितनी रह जाग तो लेंद्ध और प्रहत्व मिलगे घृट कितनी है जो फ्लैप को फोल्ड करें के उपर की तरफ लाए थे इस फ्लैप को उपर की तर फोल्ड करें तो उस बॉक्स की हई तो जैसे अब वीडियो में देखा तो कोशन कहरा है कि कितना वॉल्म मैक्सिम करेंगे ठीक है तो हमने क्या करना है हमने बोला था कि हमने भी एफ कर known है सक्वयर आफीज़ एक स्कॉऔर्स इच्छ और इच ओनल यह तो हंदा पहर हमने पे आपस यहांपे बॉला कि यहांपे हमने एक बॉक्स क्यों कट किया जिसकी साइड एक X, इसको हर corner से cut कर दिये, इधर से भी इधर से भी, इधर से भी, और इधर से भी, तो हमार पास जो box आ गया, उसकी length कितनी आ गया थी, उसकी length आ जागी हमार पास, 18-2x उस box की breath कितनी आजएगी 18-2x और height कितनी आजएगी उस box की x को कि यह fold करके जो flap आया है यह उपर की तरफ होगा न तो हमने यह flap को इसको उपर की तरफ फोल्ड किया तो volume होता है हमारा box का length into breath into height यह जब value put करेंगे तो यह आजएगा 18-2x का square और into x अब हमें क्या करना है इसको maximums करना है कि कितना piece cut करें तो हम क्या करते हैं इसको maximums करने के लिए first derivative ले लेते हैं आप चाहो तो इसका square open करके derivative ले सकते हो नहीं तो सीदे हैं यहीं पर product लगा सकते हो तो product लगाते हैं x as it is इसका derivative लेंगे दर 2 into 18-2x की power 1 और फिर 18-2x का derivative 18 का 0 और minus 2x का minus 2 फिर उसके बाद 18-2x का square as it is और x का derivative 1 अब उसके बाद यहां देख रहे हैं हम क्या हो रहा है कि न यह term तो यह थी अब यहां हम देख रहे हैं कि न 18-2x common आ रहा है तो हम 18-2x common ले लेते हैं ठीक है यहां से 18-2x common ले लेते है तो क्या बचेगा 18-2x अगर common ले लेंगे तो यहां बचेगा 18-2x और यह common ले चुके तो यह बचेगा minus 4x तो यहां पर हम अरपस आ गया 18-2x into 18-6x अब जा हम ने इसको 0 की को लखा तो आप के पास x की value आ गई 9 from here और 3 from here अब हम कह सकते हैं कि x 9 is not possible आपके mind में आ रहा हूँ x 9 possible क्यों नहीं है सोचके देखेंगे कि बच्छट क्योंकि अगर x 9 इसलिए नहीं possible है क्योंकि नहीं जो total side थी box की वो ती 18 और हम कह रहे हैं कि हम हर side से x cut कर रहे है x length तो अगर आप 9 length यहां से cut कर दोगे और 9 length यहां से cut कर दोगे तो सब कुछ तो cut जाएगा ऐसी यहां पर भी तो box किसका बनाएंगे ना box तो बनी नहीं बाएगा उस किसमें जब सारी card देंगे 9 इदर से फाट दिया 18 तो पूरा ही कट गया तो box इसका बनाएंगे तो 9 तो possible नहीं है तो हमार पास बच्छा x equal to 3 अब हम x equal to 3 से start करेंगे और derivative लेते हैं second derivative हमार पास db bar dx आ चुगा है 18 minus 2x और 18 minus 6x अब हम लेते हैं इसका derivative तो जब second derivative लेंगे तो फिर से proto 2 लगेगा तो 18 minus 2x as it is 18 minus 6 का derivative minus 6 और फिर 18 minus 6x as it is 18 minus 2x का derivative minus 2 अब आपको इसको solve करने की ज़र्द नहीं है हमारा जो value आई यही पे put कर दो हमार पास x की value आई है 3 क्योंकि 9 तो possible नहीं था तो 3 put करने पे यह हो जाएगा 18 minus 6 12 into minus 6 और यह टब हो जाएगी 0 क्योंकि यही से तो आया था 3 तो हम कह रहे हैं कि second relative यह नहीं dv second relative of volume is negative negative आ रहा है मलब case of maximum हो रहा है अगर case of maximum हो रहा है इसका मलब क्या हो गया volume is maximum तो volume maximum कब है volume is maximum at x equal to 3 यह अगर हम हर side से 3 cm करेंगे तो उस box को volume maximum हाएगा सबसे ज्यादा capacity आएगी तो यह तरह से general application होगी maximum होगी और आप से पूछ सकते हैं कि इस box का maximum volume भी बताओ तो इस box का maximum volume क्या है यह था आपकेंगे दो और बाके सबसे से हमने नीट से 13 मैं करेंगे तो इतना वाल्यूम हमारे पास आ गया maximum यह हमारे पास maximum volume आ गया देखेंगें तो यह कुश्चन था हमारा तो 17 उनका है बिल्कुल सेम प्राइलेंट पर 18 है इस बार स्कॉरशीट की जगह स्कॉरशीट की जगह रेक्टेंगूलर शीट है यानि इस बार 45 बट 24 का वाक्स हो जाएगा 18 बाइटीन की जगह है न और बाकि सब कुछ सेम है कि हमने हर साइट से स्कॉर पीस केट किया और उ तो यहां पर क्या है एक बॉक्स है अगला कि इसकी साइट 45 और 24 इह 45 खाय है और यह लेंद इसकी और ब्रैथ इसकी 24 है विलकुल से कुशन है कि हमने क्या किया है यहां से हर साइट से स्क्वार पीस कट किया तो लेट असे ऑफ लेंद एक्स पीस कट किया कि इस तरह से हमार पास आलका सा ऐसी शनवा चेगी फिर हम फ्लैप को फोल्ड कर देंगे उपर गिद्रफ कि अच्छ फ्लैप को फॉल्ड करेंगे तो बॉक्स बनेंगा उसकी लेंथ यह होगी 45 टोटल लेंथ इस हमने एक सैट से कट कर दी एक दूसरी सैट से तो लेंथ आजेगी 45-2X ब्रैथ यह पूरी 40 24-3X इधर से कट कर दी एकस इधर से कट कर दी तो यह हो जाएगी 24-2X ब्रैथ और हाइट कितनी हो जितनी हमने कट करके उपर की तरफ लाए तो हाइट हो जाएगी एक्स यानि हमारे जो वॉल्यूम है इस बार हुआ गया 45-2x 24-2x और इंटु एक्स अब यहां पर हमें इसको मैक्सिमाइज करना किस एक्स की लिगे मैक्सिम होगा यह में बताना है तो क्या करते हैं मैं डेटिव लेते हैं अब यह तीन वाला प्रोटोटूल लग जाएगा थीवाला प्रोटोटूल यहां तो फिर आप इसको मुल्टिप्ली करके भी कर सकते हैं तो मैं तो 45-24 करेंगे तो आ रहा है 1080 क्योंकि 900 और 180 तो 1080 तो यह बन गए 1080 अभी डेरेटिव नहीं लिए ता फिर माठीक इसको डेरेटिव नहीं लिए अभी इसको सिर्फ मुल्टिप्ला करके दिखार आधर वाइस अब रोड़ रूल से भी कर सकते हैं तो माइनस 24 इंटू 48 X माइनस 90 X और प्लस 4X स्कूर अब इसको मुल्टिप्ला करते हैं तो वाल्यूम क्या जाएगा हमार पास 4X स्कूर इंटू X 4X3 138 138 X है तो X स्कूर और 1080 अब हम इसका डेरेटिव लेते हैं ठीक है इसका डेरेटिव लेंगे तो क्या है का देखते है तो डीवी पर डीएक्स क्या जाएगा 4X क्यूब था तो यह बन्ने का 12X स्कूर 138 X स्कूर था तो 138 इंटू 2X और इसके बाद 108 X था तो 1080 अब उसके बाद यहां हम देख रहे हैं कि 12 सबसे कॉमन आ रहा है तो यह बन्ने का X स्कूर यहां से 12 कॉमन लेंगे तो यह था 276 तो 12 कॉमन लोगे तो 12 तो 24 और 3 तो 23 बन जाएगा और यहां पर आ जाएगा 12 निम 108 तो 90 अब हम यह नंबर को ब्रेक करना तो फेक्टरिजेशन तो पहुत हीज़ी हो रही है यह बन रहे है 18 5 तो इसकी फेक्टरिजेशन होके यह आगे आपके पास X-18 और X-5 इसको 0 के को लखेंगे तो X की वाल्यों 18 आ गई या फिर X की वाल्यों 5 आ गई अब फिर से 18 इस नोंट पॉसिबल क्यों पॉसिबल नहीं है आप सोचके देखिए अब पिछल वाला नहीं लगेगा कि 45 तो 18 इदर से कट कर दिया 18 से तो कट नहीं कर सकते नहीं यह दूसरी के लिए हो जाएगा कि इसकी लेंद 24 तो 24 की केस में 18 दोनों सैट से कट नहीं कर पाएंगे तो यह तो पॉसिबल नहीं होगा ठीक है कि अगर आप 24 लेंद ब्रैथ है उसकी 18 एक साट से कट कर देंगे तो दूसरी साट के वह तो बचा ही छे 18 तो दोनों सैट से में कट करना है एक्स तो पॉसिबल नहीं हो इसलिए हम इसको यह छोड़ देंगे अब इसका सेकेंड डिव ले ले लेते हैं इसका ले लेते हैं डिव तो यह 12 एज़ आ है एक्स को देट टूसरी तो जब आप इसमें पुट करेंगे सेकेंड टेमें 5 एक्स को 5 पुट करेंगे तो यह आ जाएगा टू इंटु 5 टैन टैन माइनस 23 माइनस 13 तो नेगेटिव आ गया नेगेटिव आगे केस ओफ मैक्सिमा हो गया और आप कहा देंगे इसका मद्र हो गया कि वाल्यमिस मैक्सिमूम इसमी मैक्सिमम एट एक्स इक्वल टू फाइफ सेंटीमेटर यहनि अगर हम हर साइट से 5 सेंटीमेटर का कट करेंगे तो जो बॉक्स दिसकी टैवेंचन 45-24 है तो उसकी वॉल्यूम Max o जाएगी हलागि यह भूला नहीं कि Maxim निंका लो बड़िसका पूछ भी सकते है बोर्ड में कि Maximum निकालो तो उसके समय Maximum कैसे निकालेंगे जो वॉल्यूम की एक्वेशन आई है हमार पास यह इसमें हम max value 5 पूट कर देंगे तो वी मैक्स कितना आ जाएगा तो वी मैक्स अगर आपको निकालना है तो कैसे निकालेंगे मैक्सिमम वाल्यम आ जाएगा है तो आगे हम इसके और कोशिस करेंगे अभी आप इसको रिवाइस कर लेजे ठीक है थैंक यू